ओम्शान्ति, आज हमारी परमादर्निय, परमशृत्थे, मम्ता की मूरत, ज्यान रत्नों की खान, आदर्निय, प्रताश्मनी दादीजी का चौदावे, पुन्य स्मृती दिन पर, उनके सिक्षाएं, मदुर्स्मृतियों को याद करते हुए, जैसे हर एक बात नैनों के सामने तरो ताजा हो जाती है। आज स्वयम को मैं सौभाग शाली समझती हूँ, कि ऐसे बाबा के चुनी हुई विशेश, मुन्नि मम्मा के, सानिध्य में रहने का, मुझे सौभाग की प्राप्तुपा है। दादी जी की एक एक बात, जब स्मृति में आती है, तो ऐसा लगता है के, अदबुत गुणों की खान थी। वैसे तो दादी जी के सानिध्य में ही मेरा समर्पन हुआ, 1980 में, और उस समय दादी जी ने बड़े प्यार से, उजज़त के साथ, सभी को यही सुनाया क्लास में, कि अक्सर बेहने अपने सेंटरों पर समर्पित हो जाती है, परन्तों आज, मदुवन को एक कन्या प्राप्त हो रही है, जिस पर दादी जी का हक है, मदुवन का हक है, मुझे बहुत अंदर में ये महसूसता हुई, और उस दिन से लेकर के यही फीलिंग आई, मैं मदुवन निवासी है, उसके बाद दादी जी ने विशेश मुझे बॉम्बे भेजा, लेकिन ये कहते हुए ही भेजा, कि जब भी मदुवन की आवश्यक्ता होगी, तो दादी तुझे चरूब बुला लेगा, मुझे हर समय ये फीलिंग रहती थी, मैं मदुवन की, और इस तरह से जब भी दादी जी का बॉम्बे आना होता था, तभी भी मुझे एक विशेश निकटपन का अनुभाव होता था, यही मैसूस होता था दादी मेरी है, और बड़े प्यार से दादी मुझे गले लगा लेती थी, कूप सारा प्यार लूटाती थी, मुझे याद आती है घड़ना, कि जब दादी जी बॉम्बे आये थे, और दादी जी का प्रोग्राम सेंटर पर था, मुलुंद सेंटर के कोई नया सेंटर फुल रहा था, तो वहाँ पर दादी को जाना थो उपनिंग के लिए, दादी के साथ मुईनी में तो हमेश्य साथ रहती थी, तो उस समय जब वहाँ से भाई आये लेने के लिए, दादी जी को ले जाने के लिए तो योगिनी में ने मुझे कहा के ऐसा करू तुम दादी जी के साथ चले जाओ, उस समय कोई गाडियों का काफिला तो होता नहीं था, वह एक गाड़ी आये थी, क्योंकि सेंटरों पर भी गाड़ीयों का, गाड़ीयों वाले भाई बहने बहुत कम आते थे, तो इसलिए वह एक गाड़ी आये थी, जिसमें दादी जी, मुझे दिदी और मैं, ऐसे हम तीनों को जाना था, परन्तु ऐसा हुआ कि जैसे ही हम वहां से निकले, और करीबन एक घंटा का रास्ता तै किया, दो घंटे का टोटल जर्मी था, तो एक घंटे का रास्ता तै करने के बाद उस भाई की गाड़ी खराब हुगे, उन दिनों में मोबाईल फोन तो थे नहीं, तो मुझे बड़ा खराब लग रहा था कि अब गाड़ी चल नहीं रहे, भाई ने देखा और कह दिया कि अभी गाड़ी तो खराब होगे दादी, अभी कोई दूसरा बंदोबस्त करते हैं, और मैंने किसी दुकान में जा करके लैंड लाइन से थोन किया योगिनी मेहन को, तो कहाँ भी अगर मैं गाड़ी भेजू भी कोई, तो एक गंटा आप लोगों को ठहरना पड़ेगा, तो दादी जी से पूछो कि भई, आप लोग कहें ऐसी व्यवस्था है खैरने की एक गंटा, तो कि उन दिन बंबे में भी बहुत कम सेंटर्स होते थे, बड़े-बड़े पराओं में तो सेंटर्स होते थे, लेकिन छोटे-छोटे स्थानों में तो सेंटर्स नहीं होते थे, और जहाँ जाना था, वहाँ भी एक गंटा और लगना था, वहाँ से भी गाड़ी आएगी, तो भी एक गंटा लगना था, तो दाधी जी से पूछा के हम एक गंटे के लिए वेट करना पड़ेगा जब तक दूसरी गाड़ी आए दाधी जी इतनी निर्माण चेत दाधी जी ने कहा कि में एक गंटे के लिए वेट करेंगे वहां कितने भाई-बैने खड़े होंगे क्योंकि ओपनिंग का जो टाइम दिया था उसके हिसाब से तो सारे भाई-बैने एकत्रित हो गया होंगे तो दाधी जी ने कहा ऐसा करो एक गंटा वेट क्यों करें हम गाड़ी आने तक एक रिक्षा बुला क्योंकि उस एरिया में टैक्सीज नहीं होती थी उन दिनों में रिक्षा चलती थी तो दाधी जी ने कहा ये रिक्षा बुलालो और हम तीन ही तो है तो तीनों बैठ जाएंगे रिक्षा में और पोंच जाएं गे मुझे बड़ा खराब भी लग रहा था कि दादी जी को में रिक्षा में कैसे ले जाओ लेकिन कोई टेक्सी नजर नहीं आ रही थी क्योंकि टेक्सी में बॉम्बे में चलती थी पराओं में इस तरफ नहीं चलती थी रिक्षा ज्यादा चलती थी मोहिनी बेन के तरफ में देखने लगी मोहिनी बेन ने कहा हाँ दादी ने कहा है न चलो एक रिक्षा कर पहुंच तो जाए टाइम पर हमने एक रिक्षा बुलाई और रिक्षा में हम तीनों बैठ गए दादी, मैं और मुईनी में तीनों एक रिक्षा में बैठ करके जिस थान पर हमें जाना था वहाँ पर पहुँच गए सभी लोग तो इंतजार कर रहे थे के दादी अभी बैरोड कार में आ रही है लेकिन जब रिक्षा से उतर करके हम सभी को देखा सभी आश्यरे चकित हो गए थे लेकिन उस समय मैंने दादी जी की ये निर्मानता देखी कि दादी जी को ये भी नहीं कि भई दूसरी गाड़ी आने तक हम वेट करे ये दादी जी को ज़्यादा चिंता थी इतने भाई-बहने इखटे हो रहे हैं और हम कितना समय लेक पहुँचेंगे एक गंटा गाड़ी आने तक रुखेंगे और एक गंटा जाने दो गंटा हमें रुखना पड़ेगा कितना टाइम वेश्ट किंत रहे समय पर पहुँच जाना ही उजित रहेगा और उसके लिए दादी रिक्षा में बैठ करके हमारे साथ चली ये दादी जी की निर्माण था हमने उस वक्त अनुखों किया तो इसलिए कहा कि दादी जी को कभी भी ये फिलिंग नहीं थी कि मैं एड्मिनिस्टेटिव एड हूँ ये अहंकार दादी जी के अंदर कभी नहीं देखा दादी का जो स्लोगन था निर्माण निर्माण और निर्मलवाणी ये प्रैक्टिकल दादी जी की इतनी धार्णा थी वो चीज ने मुझे इतना प्रभावित किया था और उस दिन से लेकर के इस चीज को मैंने भी अपने जीवन के अंदर कि अगर दादी जी इस तरह से आजा सकती है और कर सकती है और कारे करम को महत्व देती है कि बाबा के इतने बच्चे बैठे होंगे कोई दूप में बैठा होगा कोई कहां बैठा होगा इससे तो समय पर पहुँच जाना ही उचित रहेगा उसके बाद जब मैं हैदराबाद गई जहां प्रमा कुमारीज के द्वारा पहला मैनेजमेंट सेंटर खुला था तो उस मैनेजमेंट सेंटर के ओपनिंग पर वरमादर्निय दादी जी पहुँचे थे और जब उसका ओपनिंग किया तो उस समय ओपनिंग करने के बाद दादी जी ने मुझे बिठाया और कहा कि देखो ये कंपनी वाले लोग हैं और इनके अपनी नजरिया होते हैं तुम अपने जीवन को ऐसा आदर्श बनाना क्योंकि तुम्हें बाबा का नाम बाला करना है और इसलिए अपने जो नियम सिद्धान्थ है उसको भी कायम रखते हुए उनकी जो भी बाते हो या उनके जो भी तरीके हो उसमें हमें अपने आपको ढ़ालना नहीं है और बहुत प्यार से दादी जी ने जैसे आशिरवाद देते हुए वहाँ से गए मदुबन पहुँच करके दादी जी ने पत्र लिखा मुझे जो पत्र आज भी मेरे पास है और दादी जी ने यही कहा के देखो ये जो बाबा का मैनेजमेंट सेंटर खुला है ये मत समझना कि वंबे से खुला है ये मदुबन से खुला है और मदुबन ने तुमको यहां बिठाया है बाबा ने तुमको बिठाया है यहां पर और इसलिए तुम्हें कभी भी कोई भी चीज की आवश्यक्ता हो या कोई भी बात ऐसे करनी हो तुमने संकोच हो करके दादी की पास आ सकती हो दादी से बात परसे मना कभी भी हमें ये फिलिंग नहीं होने दिया कि हमको कहीं अकेले में दादी ने छोड़ दिया और हम कैसे करेंगे क्या करेंगे लेकिन हर वक्त हमें यही महसूस होता था कि हम मदुबन के तरफ से अधराबाद केस मैनेजमेंट ट्रेनिंग सेंटर में है और इसलिए निरंतरी अनुभों करते थे जैसे दादी जी की शुब भावनाएं आशिश हमारे साथ है और इसलिए जो है वहाँ कोई भी कारेक्रम करते थे तो हमें हर वक्त यह स्मृति रहती थी कि हमें बाबा का नाम बाला करता है बाबा ने एक नई सेवा का द्वार खुला है और उसके लिए अगर दादी ने हमें निमित बना करके यहां रखा है तो जरूर बाबा का इसमें कुछ न कुछ विशेश कार्य समाया हुआ होगा तो हर वक्त हमें दादी जी का जैसे ब्लेसिंग्स मैसूस होता रहता और सदा यह फीलिंग आती रही कि दादी जी हमारे साथ है उसके बाद जब मैं हैदराबाद से ही एक ग्रूप को लेकर के गई माउंट अबू शिबिर के निमित तो जैसे ही हमने द्वार से प्रवेश किया पता नहीं एक अलग सी फीलिंग मुझे आ रही थी खास करके जब मैं फ्रेन से हम आबू रोड पहुँचे हैं और आबू रोड से माउंट जब बस में जा रहे थे पता नहीं ये द्रिश्य देखते हुए मुझे अंधर में ऐसे ख्यालात आ रहे थे कि दादी जी को भी जब बाबा ने बुलाया था 1969 में और दादी जी को कहा कि भई आपको ये कारोबार संभालना है तो दादी जी ने कभी पीछे मुड करके ये नहीं कहा कि बाबा मेरा सेंटर है मेरी ये सिवाएं हैं मैं किसी को सौंख कर आती हूँ कुछ नहीं है और इतनी समर्पित भुद्धी हो करके दादी ने बाबा की हर बात को सिर माथे करके स्विकार किया उस दिन जब हम भी माउंट चड़ रहे थे सारे द्रिश्य प्रकर्ति के जो धर्याली थी उसको देखते हुए मन में यही संकल पाया कि मान लो कि मुझे भी दादी जी अगर कहे कि तुम्हें यहां रहना है तो मुझे क्या करना चाहिए क्यों यह विचार आ रहे थे मेरे मन के अंदर मुझे पता नहीं लेकिन जैसे जो होनी होती है वो जैसे पहले से ही वो संकल्प मन के अंदर आरंब हो जाते हैं तो मेरे मन में यही आया है कि जैसे दादी जी ने किया ऐसे ही मुझे भी करना है और इसलिए जैसे मैं गेट में प्रवेश हुए ग्रूप को लेकर के और सशिबन की ऑफिस में गई दादी जी आंगन में बैठे थे और दादी जी ने हाथ के इशारे करते मुझे बुलाया और बुला कर पूछा कि इतने दिन के लिए आई मैंने कहा दादी ये ग्रूप को लेकर आई हूँ शिबर के लिए और इसके साथ ही पांचवे दिन में चले जाएंगे दादी ने तुरंद मुझे कहा टिकिट कैंसल करा दो ग्रूप को भले जाने दो और तुम यहां रुप जाओ कोई खास सेवा तो नहीं है है हिद्राबाद मैंने कहा नहीं तो कहा दादी चाहती है कि तुम थोड़ा दिन यहारो रास्ते में मुझे जो संकल्प आ रहे थे और मैं सोचने लगी कि ऐसे कैसे हो सकता है कि जो मैं सोच रही थी और दादी ने वही बात कही उसके बात दादी ने मुझे पूछा कि तुम चन्ना रेडी को जानती हो कभी मिली हो उसको मैंने कहा रक्षा बंदन के समय मिली थी उनके पास हम गए थे राक्षी बाहने के लिए दादी जी ने कहा भी वो राजस्थान का गवर्नर बना है और उसने इच्छा व्यक्त की है कि मैं ब्रह्मा कुमारिस का शीलुबेंटोर्शिविर में बिजी है वो जाना ही सकती है शश्षीवेंट बिजी है वो भी जाना ही सकती है तो मैं सोच रही थी किसको बुलाओं अच्छा हुआ तुम आ गई और तुम मिली भी हो उसको तो उसको कॉर्स कराएगी मैंने कहा जी दादी, गर रोज राज भवन जाना पड़ेगा, तुम एक बार वहाँ जा करके देखके आओ, और वहाँ जो प्रकार की तयारी करनी है, उसने कहलवाया है, कि यहाँ ही बैठ करके हम पोस्ट करेंगे, इसलिए यहाँ पर आपको जो चाहिए जैसा चाहिए, वै मैंने कहा दादी अगर बाबा का कमरा जैसा कुछ बनाए, बाबा का फोटो अगर वहाँ लगाए, और वहाँ बैठ करेंगे तो एक वाइब्रेशन, और नीचे सफेज चदर अगर बिछाई जाए तो बहुत अच्छा रहेगा, एक वाइब्रेशन बना रहेगा, दादी न मैं तुरंद भाईयों को कहा, जैसा ही उसको चाहिए वैसा बना करके बुए, और फिर उसका कोर्स आरंभ हुआ, और कोर्स के दौरान जो है, मेरी हर बाते रेकॉर्ड होती थी, मैं शाम को जाते थी कोर्स कराने के लिए, साड़े छे बज़े से साड़े साथ बज़े तक क जैसे ही वहां से कोर्स करा के आती थी, कि दादी जी बाहर ही बैठी होती थी आंगन में, कितना कोई कहे के दादी आप भोजन कर लो पहले, दादी के तिन नए यूख्षा भी आई नहीं है, दादी जी को यही रहता था कि छोटी है, वहां पता नहीं उसने क्या-क्या प्रश्न पूछा होगा, इतना बड़ा और मालूम था कि दॉक्टर चन्नारेडी बहुत बुद्दीमान है, हुशार है, और किसलिए उसने ये बात कही थी कि मुझे कोर्स करना है, तो इसलिए दादी जी इंतजार करते थी, आते, जैसे मैं आते थी तो पूछ ती थी अच्छा, कुछ बात चित हुई, उसने कुछ पूछा, साथ दिन तक तो कुछ नहीं पूछा था उसने, लेकिन जैसे ही साथ दिन का कोर्स पुरा हुआ आठवे दिन उसने कहा, कि अब कोर्स पुरा हो गया, अब मुझे कुछ सवाल पूछ नहीं है, और उस दिन सवाल जवाब करते करते करीबन दो घंटे हो गये, शाडए साथ के बदले, साडए आठ, औने नौ बजे तक दादी जी ने भोजन नही क्यों नहीं आई इतने लोगों को भेजया लेकिन ADC मना करता था भी डिसक्रशन चल रहा है अंदर कोई जा नहीं सकते हैं और इसलिए वो लोग वापस आ जाते थे दादी जी को लगा कि दो घंटे हो गए क्यों नहीं आई एक चिंता होने लगी दादी जी को जैसे नौ बज आजंशन नहीं किया है अपने साथ हूजन कराय और भोजन करा के जैसे पूछती रही क्या बोला, मैंने का दादी आज बहुत सारे सवाल जवाब हुए, चा, क्या पूछा, एक-एक सवाल पूछ, इसका जवाब तुमने क्या दिया, मैं बताती थी ये जवाब दिया, दादी कहती सवाज, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा जवाब दिया, फिर म मैंने कहाँ मैं तो कॉंबे में रहती हूं, एदराबाद में रहती हूं और इस लिए यग्य के कुछ चारुबार की बातें मुझे पता नहीं होते थी तो मैंने यही कहा उसको कि मुझे पता नहीं है मैं दादी جसे कुछ पूछ करके कल फिर आपको बता और शन्ना रेडी को भी इस बात में सच्चा ही महसुस होगी कि जो चीज उसको पता नहीं है वो नहीं जवाब देती है किती है मैं पूछ के आऊंगी और फिर जवाब कूँगी जब ये बात दादी जी को सुनाए तो दादी जी इतनी प्रसंद होकर तहां बहुत अच्छा तुम ने जवाब दिया और फिर जैसे मुझे एक-एक सवाल का क्या जवाब देना है दूसरे देना वो भी बताया और बता करके फिर जैसे तयार करके भेजा कि आज इन बातों का जवाब देना है ना हमारी दादी जी ने ये बात सुनाई है या कहना कि आप आओ माउंट आप आओ पांडव भवन में और पांडव भवन में दादी जी आपको इन सभी बातों का जवाब देने है सच मुझ में जैसे ही मैंने इस बात देही उसको का शाम को आता हूं पांडव भावन में और दादी जी से स्पेशल मुलाकात करते हैं, बहुत अच्छा लगा और दादी जी से जब मिले दादी जी ने जो उनके प्रश्न थे, उनका जवाब दिया तो दादी जी को तर एक बात का जवाब देती हुए दादी जी की तो सरलता ऐ अयसी होती थी, निर्मानता अयसी होती थी, दादी जी के विचारों की स्वच्छता ऐसी होती थी, जो कोई भी आत्मा प्रभावित हुई बिना रह नहीं सकते। और इसलिए वो इतना प्रभावित हो करके इतने सरलता से दादी जी की हर बात को सुन करके स्विकार करते रहे और हर बात को एकसेप्ट किया इसी से ही मेरे जीवन में एक नया मोड आया कि जब चन्ना रेडी निमित बने ज्ञान स्वरोवर के प्रोजेक्ट को पास करने के लिए क्योंकि दॉर्मेंट के हिसाब से माउंट अबू की लैंड नॉन कन्वर्टेबल थी जहां पर कोई भी प्रकार का कंस्ट्रक्शन नहीं होता था लेकिन उसने विशेश मदद करके उसको कन्वर्ट कर दिया और बिल्डिंगें बनने लगी ज्यान स्वरोवर का कारोबार बहुत शिगरता से हुआ और उसके बाद जैसे ही उसने दादी जी से कहा कि मैं जैपूर में भी ऐसी एक सेवा कराना चाहता हूँ जहां सारे मिनिस्टर्स और आईयस ओफिसर्स को बुलाओं सचमुच में इतना सुंदर कारेकरम जैपूर में और्गनाइज किया उन्होंने बड़ी दादी जी को इतना सम्मान दे करके वहां बुलाया हम भी साथ में गए थे दादी जी के और इतने क्रीम लोगों को इन्वाइट किया था सारे जैपूर के और उनके बीच में जो प् रहा है और उसके बाद उसने दादी जी से कहा के इन सब की सेवा यह सब को घी कोर्स करना चाहिए तो मुझे यही बहन चाहिए यहां जैपूर में एक मिनिस्टर पॉटेश देता हूं दादी जी ने उस समय मुझे देखकर कहा अभी तुम वंबे को हैद्राबाद को टाट करनी होगी तो दादी जी ने कहा के योगिनी में से मैं बात करूं तो अब तुम जैपूर जब तक वो मिनिस्टर कॉटेज को अपने हिसाब से बना रहा था मेडिटेशन रूम, हौल यह सब के हिसाब से उसने सारा कंस्ट्रक्ट करवाया रेनोवेट कराया एक मिनिस्टर कॉटेज को लेकिन तब तक उनकी ट्रांसफर हो गई तामिल नाडू के अंतर और तब फिर दादी जी ने कहा अब तीसरा सेंटर खुलने की आवश्यक्ता नहीं क्योंकि उन लोगों ने वापस मिनिस्टर कॉटेज तो ले लिया तो दादी जी ने कहा भी क्यान सरूर बन रहा है बहुत प्यार से दादी जी ने मुझे बुला कर कहा कि देखो उश्या दादी की इच्छा यह है कि तुम मदुबन में रहो लेकिन फिर भी दादी तेरी इच्छा जानना चाहती है कि तुम अगर कोई सेंटर पर जाना चाहती हो वापस हैद्राबाद जाना चाहती हो कि अब एक शीलू पहुंच नहीं सकती है और ज्ञान सरोर बनने के बाद तो यहां सेवा का स्वरुख भी बदल जाएगा बहुत विशाल हो जाएगा तो हमें ऐसी योग्य टीचर यहां चाहिए मेरे मन में आया कि दादी जी administrative head है वो चाहे तो हमें order कर सकते थी के अब तुम यहां रहो तेरे को कहीं जाना नहीं है लेकिन फिर भी दादी इतना निर्मार होकर के मुझे पूछे तेरी क्या इच्छा है सेंटर पर रहना है या मदुबन निवासी बनना है मैंने कहा दादी आपकी इच्छा बाबा की इच्छा है और इसी लिए मुझे कोई आपती नहीं है मदुबन निवासी बनने में सचमुच दादी जी ने जैसे ही ये बात सुनी तो इतना प्यार से मुझे गले लगा करके इतना प्यार दिया और कहा के हां और दादी जी ने कहा के तेरे को हमने ही भेजा था बॉम्बे तुम तो है ही मदुबन की और इसी लिए दादी जी भी यही चाहना रखती है तुम मदुबन में रहते हैं लेकिन हां मदुबन में रहने के लिए एक बेहत का घर है बेहत की भावनाओं के साथ यहां रहना होगा सेंटर छोटा सा स्थान है वहां जो बाते आती है और यहां जो बाते आएंगी उसके लिए दादी तेरे को पहले ही सबर करती है यह भाईओं का घर है बहुत सी बाते आ सकती है लेकिन कोई भी बात को तूम आ करके मुझे सुना सकते हैं और संच-मच कदम कदम पर जैसे दादी जी ने अपना वरद हस्त रखा हर समय मुझे आगे बढ़ाने का जैसे दादी जी ने management training हो चाहे वो शिबीर का कार्यक्रम हो चाहे कोई भी सेवा हो दादी जी जैसे उस सेवा के लिए हमेशा फुजत से गुलाते थी कहती थी देती थी नहीं तुमें करना है तुमें यहां जाना है यह सेवा करनी है और मुझे बहुत खुशी होती थी इसी बात की, कि डाइरेक्ट दादी जी के चत्रचाया में, जो प्रोग्रेस मेरा हुआ, हर तरीके से दादी जैसे आगे बढ़ाने की भावना रखती थी, दादी जी जब देखती थी किसके अंदर कौन सी विशेषता है और उस विशेषता को देखते हुए, उसको आगे बढ़ाने के लिए जैसे ही डाइरेक्शन देते थी, तो बस उस डाइरेक्शन के आधार पर चलते हुए, प्रती दिन आगे बढ़ना, हर कदम में प्रोग्रे अनुभव करना, अध्यात्मिक जीवन के अंदर उन्नती का अनुभव करना, यह हमने दादी जी से जैसे वर्दान के रुप में प्राक्त किया, और इसलिए मदु बनाने के बाद विशेष सेवाओं के निमित दादी ने बनाया, जहें मैनेजमेंट ट्रेनिंग को लेकर के मैनेजमेंट की जो सेवाओं होती थी, मदु बन से अनेक कंपनीज में भीजने का कारियर दादी जी का जैसे विशेष प्रेणा रहते थी, और जब भी कोई ऐसा इन्विटेशन मिलता था और दादी जी को कहते थे, तो भी जैसे दादी बहुत खुशी से हमें छुटी दे करके बेशते थे, जब भी कोई शिबिर का ग्रूप आता था दादी जी से मिलने के लिए, तो उस शिबिर के ग्रूप में भी ये मैसूस करते थे हम, तो उस शिबिर के ग्रूप में जब बैठते थे, तो दादी जी हमें तभी भी नाम से नहीं पुकारती थी, चाहे मैं लेकिन उन शिबिर वालों के सामने दादी इतना रिस्पेक्ट और रिगार देती थी उशा बेहन, शीलू बेहन कहकर के ही जैसे हम से बात करती थी शिबिर वालों के सामने एक दिन मैंने ऐसे ही जस दादी को कहा कि दादी आप उनको उश्या बेहन क्यों कहती हो उन लोगों के सामने आप तो इतने बड़े हो आप नाम से भी बुला सकते हो दादी ने कहा नहीं जो करम मैं करूंगी मुझे देख सब करेंगे और इसी लिए तुम लोगों के प्रती इनकी भावनाएं होती हैं उनका रिगाड होता है तो उस रिगाड को बनाए रखने के लिए हमें भी वैसे ही कहना होता है कहने का भावार्थ के दादी जी हमेशे इस बात का भी ध्यान रखते थी कि जो शिबिर वालों को आपने शिबिर कराई उनका आपके अंदर कितना भाव है हम खाली नाम ले करके करेंगे तो उस भाव को कहीं न कहीं तोड़ने का काम करती है इसलिए दादी उनके सामने हमें इतना ही रिस्पेक्ट रिगार्ड दे दे थी और उससे उनके अंदर भी इतना रिस्पेक्ट रिगार्ड कि इतनी बड़ी संस्था की हैड वो आप लोगों को भी पर शिबीर वालों ने हमें कहा भी इस बात को कि इतनी बड़ी संस्था के हैड और वो आप लोगों को उशा बहन, शीलू बहन इतना respect रिगाड देते हैं ऐसा हमने कभी किसी संस्था में नहीं देखा तो इसलिए आप लोग जो कहते हो उसकी प्रैक्टिकल जीवन में धार्णा है यह हमने यहां पर देखा और पहें नहीं देखा कि जहां आपकी हेड इतनी निर्मान हो तो नैचरल है कि वो धार्णाएं आप लोगों के जीवन में भी हमें देखने को मिलते हैं बाते तो अनेक है एक एक बात के लिए भी आज दादी जी की याद आती है अनेक ऐसी घटनाएं हैं जिसका स्मरण करते हुए ऐसा मैसूस होता है कि सच मुझ बाबा ने इसी लिए शायद आगे के एडवांस पार्टी के कारिये में भी विशेश देजी लाने के लिए दादी जी को ही चुना और अपने साथ ले लिया लेकिन आज अगर दादी जी प्रेक्टिकल में यहां होते थे तो नैचरल है कि इस संस्था को और भी उंचाईयों पर जो पहुँचाया है और और भी प्रत्यक्षता के लिए दादी जी चरूर निमित बन जाती थी और ये कारिय सारे विश्व के अंदर जिस तरसे दादी जी के नित्रत्वों में दिन दुगुना राच चौगुनी बढ़ता रहा ऐसे ही आके बढ़ता रहे अच्छा ओम शाद्वी